नमस्कार, मैं गौरव गिरिजा शुक्ला, अबिकल फाउंडेशन और Kalam Raipur के ऑर्गेनाइजिंग टीम के बिहाफ में आप सभी का स्वागत, वंदन और अभिनंदन करता हूँ। आज Kalam Raipur की चौवालीसवीं कड़ी है, फोर्टी फोर्थ एपिसोड। आप में से बहुत से गेस्ट Kalam में पहली बार शिरकत कर रहे होंगे और उनके लिए मैं प्रोग्राम और प्रोग्राम के डिटेल के बारे में कुछ ब्रीफ देना चाहता हूँ। उसके पहले हमें बहुत खुशी है कि आज के प्रोग्राम की ऑथर Anshu Harsh जी और उनसे बातचीत कर, बातचीत करने के लिए जयश्री मैम दोनों हैं। तालियों के साथ स्वागत। श्री सीमेंट्स द्वारा प्रस्तुत प्रभा खेतान फाउंडेशन, अबिकल फाउंडेशन और हयात रायपुर के संयुक्त प्रयास से आयोजित होने वाली Kalam श्रृंखला, जो कि देश भर के करीबन 25 अन्य शहरों में रायपुर समेत ऑर्गेनाइज होती है, जिसमें किसी हम हिंदी के सेलिब्रिटी ऑथर को बुलाकर उनकी किताब, उनकी जर्नी पर हम बातचीत करते हैं, उनके जीवन के संघर्षों पे बातचीत करते हैं और साथ ही साथ वो सारे ख़ास मौके जहाँ से हम ये, हम लेखक को उनकी किताब के अलावा भी जान पाएँ, उन्हें समझ पाएँ, उन्हें पर्सनल तरीके से समझ पाएँ, ऐसे किसी एक मंच की कोशिश की गई Kalam के द्वारा। इस प्रयास को आज पाँच साल हो चुके हैं। जून 2015 में Kalam Raipur का पहला एपिसोड ऑर्गेनाइज किया गया था और फिर धीरे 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 सबसे पहले हम इसे दो तीन महीने में एक प्रोग्राम करते थे और फिर हर महीने हम एक प्रोग्राम करने लगे और फिर ये कारवां लगातार चलता रहा, दूसरे भी शहरों में फैलता रहा। Kalam सेंट्रल के अंतर्गत तीन शहर आते हैं, रायपुर, बिलासपुर और नागपुर। नागपुर और बिलासपुर अभी के नए चैप्टर्स वहाँ पर स्टार्ट हुए हैं, तो लगभग चार पाँच एपिसोड्स वहाँ हुए हैं। आज Kalam Raipur के बाद हम कल Kalam बिलासपुर ऑर्गेनाइज करेंगे अंशु मैम के साथ में ही, और वो वहाँ की पांचवी कड़ी होगी। इस कार्यक्रम के बारे में थोड़ी और जानकारियाँ। श्री सीमेंट्स देश की एक जानी मानी औद्योगिक संस्था जिन्हें आप जानते हैं, एक सीमेंट इंडस्ट्री में एक बड़ा नाम, ये इसकी प्रस्तुतकर्ता स्पॉन्सर है। हयात रायपुर जो कि हमारे वेन्यू पार्टनर हैं और उनका हमें बहुत ही अच्छा सहयोग इस पूरे प्रोग्राम के लिए मिलता है।
प्रभा खेतान फाउंडेशन देश भर में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर literature, education, women empowerment, environment, इन सभी पहलुओं पर सोशल रिफॉर्म्स के लिए बहुत बड़ा और बहुत अच्छा प्रयास लगातार पिछले कई सालों से कर रहे हैं। देश की ख्यातिलब्ध साहित्यकार रही हैं प्रभा खेतान जी, उनके नाम से ये फाउंडेशन है। कलकत्ता में इनका हेड ऑफिस है और देश के तमाम शहरों में अलग-अलग हिस्सों में अपने तरीके के बहुत से प्रयास किए जा रहे हैं, जिनमें यूनाइटेड नेशंस के साथ जुड़कर भी उनके कई प्रयास हैं जो कि वेल रिकॉग्नाइज्ड हैं। साहित्य के क्षेत्र में ये उनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है, जिसे आप उनके कई प्रयास हैं जिसमें से एक कलम है। हम इंग्लिश के ऑथर्स के लिए द राइट सर्कल ऑर्गेनाइज करते हैं, उर्दू के लिए लफ्ज़ और रीजनल लैंग्वेज के लिए आखर। ये सभी अलग-अलग नाम के जो प्रोग्राम हैं वो अलग-अलग शहरों में होते हैं। अगर रायपुर की हम बात करें तो कलम, जहां आज आप शिरकत कर रहे हैं, और हमें बहुत खुशी है कि एहसास वुमेन ऑफ रायपुर की टीम भी हमारे साथ में है, और राइट सर्कल जो इंग्लिश का प्रोग्राम होता है वो प्रोग्राम हमारी वही टीम ऑर्गेनाइज करती है। तो आज जब हम चौवालीसवीं कड़ी में यहाँ खड़े हैं तो आमतौर पर साहित्य के साथ एक बड़ी चुनौती होती है कि हमेशा साहित्य के साथ एक वाद का बैज लग जाता है कि आप कैसे लिखते हैं, आप किस तरफ वाले हैं। ये तरफ वाले का सवाल बड़ा पॉलिटिकल सवाल है और अधिकतर लोग इसके डिप्लोमेटिक आंसर्स के माध्यम से इससे बच के निकलते हैं। लेकिन हमको Kalam Raipur की बात करें या कलम संस्था की बात करें इन ऑल टोटल, तो हम बहुत अच्छे से और शायद प्राउडली बोलना चाहिए, वर्ड मैं ढूंढ रहा हूँ क्या अच्छा मिले, या हम बिल्कुल यस प्राउडली हम ये बात कहते हैं कि बिना किसी वाद के, बिना किसी विंग की तरफ इंक्लिनेशन के, विशुद्ध रूप से एक पाठक और लेखक का ये मंच है। हम तमाम हर तरह के हमने अपने ऑथर्स को यहाँ बुलाया है। अगर चौवालीसवीं कड़ी में Anshu Harsh जी आ रही हैं जयपुर से, तो इसके पहले तक जो 43 कड़ियाँ हुई हैं उनमें सुरेंद्र मोहन पाठक जैसे ऑथर्स जो कि क्राइम थ्रिलर्स लिखने के लिए मशहूर हैं, जाने जाते हैं, 300 से अधिक उनके नॉवेल्स आ चुके हैं, वैसे लेखक हमारे साथ हैं। अरुण कमल, मंगलेश डबराल और लीलाधर जगूड़ी जैसे गंभीर हिंदी लेखन के लोग मौजूद हैं। ममता कालिया और स्त्री विमर्श की बात करें तो अनु सिंह चौधरी, नीलिमा चौहान, नीलिमा डालमिया आधार, इस तरीके से महिला लेखक भी हैं। नए युवा ऑथर्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो सत्यव्यास, निखिल सचान और नवीन चौधरी जैसे नए युवा लेखक हमारे इसी प्रोग्राम में यहाँ पर आ चुके हैं।
नरेंद्र कोहली जैसे लेखक हमारे साथ हैं, देवदत्त पटनायक को हमने रायपुर में बुलाया हुआ है। तो ऐसे जब ऑथर सिलेक्शन की जो हमारी जूरी है उसमें कोई पर्टिकुलर क्राइटेरिया नहीं है कि हम विचारधारा से ओरिएंटेड कुछ सवाल है इस पे। ये विशुद्ध रूप से जो भी साहित्य की सेवा कर रहे हैं और उसमें सिर्फ दो लोगों का नाम सबसे बड़ा आता है साहित्य की सेवा में, एक लेखक और दूसरा उनके पाठक। जब तक पाठक ना हो लेखक की कंप्लीट नहीं होता, और जब तक पाठक को अपने लेखक से मुलाकात या रूबरू होने का या लेखक को बहुत अच्छे से जानने का मौका नहीं मिलता, तब तक पाठक की भी भूख शांत नहीं होती है। तो एक ऐसा मंच बनाने की कोशिश है जिसमें हम एक वो प्लेटफॉर्म तैयार करें जिसमें हम लेखक की जर्नी को जानें और जो आप सभी के रूप में सुधी पाठक जन यहाँ आते हैं वो अपने सवाल भी उनसे पूछ सके। बहुत ज़्यादा समय ना लेते हुए दो तीन चीज़ें प्रोग्राम के लिए। अगले 40 से 45 मिनट का जो सत्र होगा उसमें हमारे आज की मॉडरेटर हैं जयश्री अग्रवाल, जयश्री देवांगन मैम, माफ़ कीजिएगा। तो जयश्री मैम जो कि दूरदर्शन से जुड़ी हुई हैं उनके बारे में और हमारी आज की मेहमान लेखिका Anshu Harsh जी पृथा उनके बारे में आपको जानकारी देंगी। इनकी बातचीत होगी लगभग 45 मिनट तक और उसके बाद लगभग 15-20 मिनट का वक्त होगा जब आप सभी के अपने सवाल होंगे जो आप Anshu Harsh जी से पूछ सकते हैं और वो उनके जवाब देंगी। आ, मोबाइल फ़ोन आप प्लीज़ साइलेंट कर लें आप सभी के। जब शुरू में बातचीत हो रही होगी तो वो हम उनके डिस्कशन सुनेंगे, उसमें कोई इंटरप्शन उस समय उसकी आवश्यकता नहीं होगी। और जब आपको सवाल पूछना है तो आप बिल्कुल वो सवाल पूछ सकते हैं। Kalam अपने समय के लिए जाना जाता है, हम टाइमली शुरू करते हैं और प्रिसाइजली टाइम पे ख़त्म करने के लिए हम जाने जाते हैं और इसी वजह से हमने Kalam की आ, के अपने प्रोटोकॉल की वजह से अपनी एक अलग पहचान बनाई है। तो आपसे निवेदन कि जब आप सवाल पूछ रहे हो तो हो सकता है कि आपके चार पांच सवालों की जिज्ञासा हो, बट निवेदन ये है कि हम पाँच छः सवाल ही ले पाते हैं जितना समय हमें मिल पाता है, इसलिए आप प्रिसाइज सवाल पूछें और तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। सवाल पूछने से मना ही नहीं है, सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं तो लेखकों को बहुत अच्छा लगता है। और दूसरी बात कि जब ये क्वेश्चन आंसर सेशन हो जाएगा तो आप सभी के लिए एक एक प्रतियां किताबों की वहाँ रखी हुई हैं, जिसमें अंशु जी के ऑटोग्राफ के साथ वो प्रतियां आपको दे दी जाएंगी। फोटोग्राफी के लिए हमने विशेष रूप से लोग तैनात किए हुए हैं, फोटोग्राफ्स आपके बहुत अच्छे लिए जाएंगे और आप तक पहुंचा भी दिए जाएंगे। एक दो दिनों का समय आपको देना पड़ेगा, इसलिए मोबाइल से फ़ोटो का जो कई बार निवेदन हो जाता है उसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि <laughs> तो हम अब आपको कैमरे के थ्रू फोटोग्राफ्स अवेलेबल करवा देंगे। अब ये रहा Kalam के बारे में एक ब्रीफ डिटेल, जिसमें मैंने आपको जो संस्थाएं इनके साथ एसोसिएटेड हैं और जिस तरीके से हम प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं इसकी आपको जानकारी दी है। अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मैं हयात Raipur की ओर से, जो हमारे सहयोगी भी हैं इस पूरे प्रोग्राम के, मैं देवजानी को आमंत्रित करूंगा कि वो आएँ और आप सभी को स्वागत उद्बोधन देंगी। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं देवजानी हयात रायपुर की ओर से कलम के आज के मेहमान Anshu Harsh जी, आज कार्यक्रम की मॉडरेटर जयश्री देवांगन जी और आप सभी मेहमानों का स्वागत करती हूँ। साथ ही इस कार्यक्रम के प्रायोजक श्री सीमेंट्स और ऑनगोइंग और ऑर्गेनाइजिंग टीम शामिल प्रभा खैतान फाउंडेशन, अभिकल्प फाउंडेशन का भी अभिनंदन करती हूँ। आज हम Anshu Harsh जी की किताब शब्दों का समंदर पर चर्चा करेंगे। इसके साथ ही उनके जीवन के अनुभव भी जानेंगे। मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया देवजानी। हयात की ओर से हमें विशेष सहयोग मिलता है और यहाँ के जनरल मैनेजर हरकरण सर हमेशा यहाँ पर उपलब्ध होते हैं। आज वो नहीं है, मुझे पता था कि वो नहीं होंगे। मैंने जानबूझ के कोशिश की है कि मैं आज अभिकल्प का रिप्रेजेंटेटिव से ज़्यादा हयात का रिप्रेजेंटेटिव रखूँ, इसलिए मैंने अटायर वो कोशिश की है कि <laughs> कि हम अपने ऑर्गेनाइजिंग टीम के बिहाफ में रिप्रेजेंट कर पाएँ। अभिकल्प फाउंडेशन से पृथा यहाँ पर हैं, मैं उनसे निवेदन करूँगा कि वो आएँ और आज की हमारी मेहमान लेखिका अंशु जी और जयश्री जी के बारे में वो परिचय पढ़ेंगी। Pritha Shukla।
Thank you so much Gaurav. और आज जैसे कि हमारे जो बीच में अतिथि हैं Anshu Harsh जी, वो हमारे बीच में मौजूद हैं। हालाँकि वो परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी औपचारिकताएँ निभानी होती है, ज़रूरी भी होती है। तो एक संक्षेप में परिचय मैं उनका देना चाहूँगी। Anshu Harsh जी मीडिया एंटरप्रेन्योर, एक मंथली मैगजीन सिंपली जयपुर और एक weekly newspaper voice of Jaipur की संपादक और पब्लिशर हैं। सिनेमा में रुचि के कारण राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल की फाउंडर भी हैं और रिफ फिल्म क्लब की ट्रस्टी भी हैं। शब्द उनकी ज़िंदगी है। हर लम्हे को महसूस कर उसे शब्द रूप देकर कविता संग्रह उनका है और कविता और कहानी के रूप में कागज़ पर उतार देना उनके हर दिन का हिस्सा भी है। शब्दों का समंदर उनका कविता संग्रह है। अपने आसपास के वातावरण को महसूस कर हर दिन नई कविता उनकी कलम की सहजता से बस यूँ ही बन जाती है। कविता लिखने की प्रेरणा अपने आसपास के वातावरण से मिलती है। कुछ मुलाकातें, कुछ अनुभव, कुछ घटनाएँ, कुछ सपने और अकेले बैठ मन में एक जाल सा बन जाता है जो शब्दों के समंदर में से कुछ शब्द चुनकर कविताओं के रूप में बाहर आता है। कुछ तस्वीरें भी नया लिखने के लिए प्रेरित करती हैं। तो ये एक संक्षेप में परिचय था आज की हमारी अतिथि Anshu Harsh जी का। और साथ में आज के जो हमारे कार्यक्रम में जो सूत्रधार की भूमिका निभा रही हैं वो है जयश्री जी, और उनका भी एक संक्षेप में मैं परिचय देना चाहूँगी। तो जयश्री देवांगन जी दूरदर्शन केंद्र रायपुर में कार्यक्रम अधिशासी हैं। वर्तमान में आप समाचार प्रस्तुतकर्ता के रूप में कार्यरत हैं। आप नई दिल्ली केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो में वरिष्ठ अनुवादक भी रही हैं। साथ ही इंटरनेशनल एनजीओ एजुकेशन डेवलपमेंट सेंटर के साथ भी चार पाँच वर्षों तक आपने काम किया है। वर्तमान में दूरदर्शन में विज्ञान पत्रिका, खुला आकाश, विकास के पथ पर आदि कार्यों का निर्माण भी आपके जिम्मे होता है। तो आप दोनों का एक बार फिर से बहुत स्वागत है। शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया पृथा। पृथा अभिकल्प फाउंडेशन की ओर से, अभिकल्प फाउंडेशन जो कि इस आयोजन की सहयोगी संस्था है और छत्तीसगढ़ में शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में लगातार काम कर रही है। रूरल एजुकेशन के लिए जहाँ गरीब बच्चे जहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, किसानों के और अंडर प्रिविलेज जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए काफ़ी कुछ काम उस संस्था के द्वारा किया जा रहा है। अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मैं निवेदन करूंगा कि हमारे प्रोग्राम में आज की मेहमान लेखिका Anshu Harsh जी और जयश्री जी, आप दोनों प्लीज़ मंच पर आएँ और अपना स्थान ग्रहण करें। आपकी बातचीत हम सब बेसब्री से सुनना चाहते हैं। आज के ऑथर और मॉडरेटर के साथ एक कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया हुआ है जो थोड़ी देर पहले हमें चाय के बीच में बातचीत के दौरान पता चला। जयश्री मैम दूरदर्शन से जुड़ी हुई हैं, तो बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स में एंकर्स आते हैं और जिनको मैम कमांड करती हैं जयश्री जी की आ, इस तरीके से सवाल होने हैं, जवाब होने हैं और वगैरह वगैरह। ये बोलते हुए जयश्री जी मैं आपको दबाव में नहीं लाना चाह रहा हूँ। <laughs> और आज जयश्री जी जो हैं वो खुद इंटरव्यू ले रही हैं। दूसरी तरफ जो Anshu Harsh जी के बारे में जो परिचय पृथा ने पढ़ा, उसमें मुझे लगता है कि पृथा ये, ये अंडरलाइन करना भूल गई कि दूरदर्शन, राजस्थान दूरदर्शन के साथ में भी Anshu Harsh जी जुड़ी हुई हैं, वहाँ का प्रोग्राम वो होस्ट करती हैं। तो आज जो होस्ट हैं उनसे सवाल पूछा जा रहा है और एक जो जो सवाल पूछवाती हैं वो आज होस्ट हो रही हैं। तो it would be a great combination for us. So great round of applause हमारे आज के इस प्रोग्राम के लिए। चौवालीसवीं कड़ी Kalam अब आप दोनों के हवाले।
धन्यवाद गौरव। जब गौरव ने मुझे बताया कि Kalam की अगली कड़ी में Anshu Harsh जी आ रही हैं और आपको उनसे बातचीत करनी है, तो जैसे ही मुझे वक्त मिला, इन्होंने एक छोटा सा प्रोफाइल भी मुझे इनका भेजा जिसमें इनकी किताबों का जिक्र था, इनका जो वॉइस ऑफ जयपुर है उसका जिक्र था। तो जैसे ही मुझे वक्त मिला मैंने गूगल किया, मैंने सोचा कि एक बार जान जाऊं, क्योंकि एक जो मीडिया प्रोफाइल होती है और एक प्रोफाइल जो आपके हाथ में एक पेज में आती है जिसमें कुछ शब्द होते हैं, उनमें काफ़ी अंतर होता है। अंतर ये होता है कि वो प्रोफाइल जो आप मीडिया में आप सर्च करते हैं उसमें उस व्यक्ति के एक जीवन की छोटी सी झलक मिल जाती है, और जो हाथ में आती है, जो प्रोफाइल आती है उसमें बड़े सधे हुए शब्द रहते हैं। तो मुझे लगा कि जो प्रोफाइल गौरव जी ने मुझे दी थी उससे कहीं ज़्यादा और क्या कहना चाहिए, किस किस विधाओं में इनकी पहचान है, वो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगी। ये ना सिर्फ वॉइस ऑफ जयपुर जो एक न्यूज़पेपर है, वीकली न्यूज़पेपर है, उसकी संपादक हैं। ये जय सिंपली जयपुर मैगजीन है, बाइलिंगुअल है, उनकी भी संपादक है। साथ ही साथ राजस्थान इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल उसकी भी फाउंडर रही हैं, फिल्मों में भी हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर है, फिल्म मेकर है।
सारी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके सफ़र की। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगी, इतनी सारी विधाएँ और सब में आपकी पहचान, तो आपके एजुकेशन के बाद कहाँ से आपके सफ़र की शुरुआत हुई? आपके मन में what was in your mind कि मुझे ये करना है, ये कब लगा?
सबसे पहले तो आप सभी को नमस्कार और धन्यवाद प्रभा खेतान फाउंडेशन और धन्यवाद अभिकल्प फाउंडेशन। मुझे यहाँ आकर एक गर्वित खुशी महसूस हो रही है कि जहाँ बड़े-बड़े कलाकार, बड़े-बड़े लेखक इस मंच पर बैठते हैं, मैं अपनी बात आज उस मंच से कह रही हूँ। जब मैंने सफ़र की शुरुआत की तो 2008 में मैंने लिखना शुरू किया और जो लेखन था वो तब शुरू हुआ, एक अखबार में मैंने पढ़ा कि कोई लेख विमेंस डे पर लिखकर भेजना है, मैंने भेज दिया ऐसे ही कि कहीं एक दबी हुई ख्वाहिश थी कि मैं लिख सकती हूँ और संयोगवश वो फर्स्ट प्राइज़ विनर के तौर पे सेलेक्ट हो गया, तो वो एक स्पार्क मेरी लाइफ में आया, वो एक टर्निंग पॉइंट जिसे आप कह सकते हैं। और वहाँ से शुरुआत हुई मेरे कंटिन्यूस लेखन की, क्योंकि उस अखबार ने मुझे फिर आगे के काम भी दिए कि आप घर बैठकर लिखना शुरू करें। और मैं नौकरी नहीं करना चाहती थी, मैं 10 साल तक बिल्कुल हाउसवाइफ के तौर पे रही, क्योंकि बच्चे छोटे थे, उन्हें वक्त देना मुझे ज़रूरी लगता था। तो घर से मैंने 5 साल तक एज एन फ्रीलांस राइटिंग करना शुरू किया और वो क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना था, उस प्लेटफॉर्म को मैंने बहुत अच्छे तरीके से यूज़ किया और वहाँ से मेरा जो सफ़र शुरू हुआ वो इतना आगे मेरी एक एक मेरे जीवन की या मेरी क्रिएटिविटी की एक एक परतें खोलता गया। तो आज ये आलम है कि मैं हाउस वाइफ तो बहुत पीछे छूट गई है, मैं घर में ही सिर्फ एक मेहमान के तौर पे जा पाती हूँ।
तो ये रही इनके सफ़र की शुरुआत। तो जिसके लिए हम आज यहाँ इकट्ठे हुए हैं, शब्दों का समुंदर, इसकी बात करते हैं। ये बुक मैंने अभी जब गौरव ने मुझे दी तो मैंने पूरी पढ़ ली। बहुत ही सरल शब्दों में इन्होंने अपने जीवन के हर अनुभव को इसमें पिरोया है। चाहे बात करें बचपन की, बारिश की, यौवन की, उमंग की, उत्साह की, इवन जीवन के जो अंतिम पड़ाव है उसको भी इन्होंने बहुत अच्छे से शब्दों में बयां किया है। तो जब मैं आपका ये बुक पढ़ रही थी तो मुझे लगा इसमें शायद एक पैटर्न सा है, जैसे आपने पहले बचपन की बातें कही हैं, कुछ कविताएं हैं जो बचपन पे हैं, फिर बारिश है, फिर जो यौवन है उस पे जो प्रेम है उसकी है, फिर एक कहीं पे जुदाई या अलगाव की बात आती है, फिर थोड़ी मायूसी है, फिर जीवन का अंतिम पड़ाव है। तो ऐसा कुछ पैटर्न रहा है कि आपने ऐसे अलग-अलग लिखी, एक साथ लिखी, कैसा रहा आपका ये सफ़र?
जब इस किताब को कंपाइल किया तब ऐसा नहीं सोचा था कि पहले बचपन आएगा, फिर जवानी आएगी, फिर बुढ़ापा आएगा और फिर अंतिम पड़ाव आ जाएगा।
लेकिन हाँ, कविताओं का रुख जो है वो क्योंकि 2008 से जब मैंने लिखना शुरू किया तब से लेकर इसमें कविताएँ हैं, तो वो बचपने की कविताएँ ज़्यादा है उस वक्त की, और उसके बाद अब 2019 तक पहुँचते पहुँचते एक बैराग सा आ जाता है जीवन में, क्योंकि जब जिस क्षेत्र में हम काम करते हैं, एज एन जर्नलिस्ट में काम करती हूँ, इंटरव्यू मैं लेती हूँ, तो जो मेरे सामने बैठे होते हैं उनकी ज़िंदगी के अनुभव मैं ऑब्जर्व कर लेती हूँ। वो जो अपनी बात कहते हैं, आप क्योंकि जुड़ी हैं, आप भी जब देखती होंगी, तो मेरे जीवन में जो मैंने इंटरव्यू लिए वो मुझे बहुत कुछ सिखा कर जाते हैं, तो वहीं से एक नई कविता जन्म ले लेती है। तो मेरे हर दिन का रूटीन हो गया कि जब तक मैं दो या तीन कविताएँ लिख नहीं लेती तो मुझे नींद नहीं आती उससे पहले, क्योंकि वो उस दिन की डायरी लेखन हो गया मेरे लिए। तो वो एक कविता के रूप में आ जाता है। और हर कविता वन कट होती है, कोई एडिट नहीं होता मेरी कविता में, क्योंकि जो विचार आया वो लिख दिया गया, उसमें एडिट या शब्दों का हेर फेर या राइमिंग जिसको हम बोलते हैं या गज़ल जिसको बोलते हैं, वो मेरी कविताओं में नहीं मिलेंगी।
हम्म।
आप जब मेरी किताब देखेंगे तो हो शक, हो सकता है कि साहित्य के जो नियम हैं उन नियमों पे मेरी कविता कहीं भी खरी नहीं उतरती।
अच्छा। <laughs> नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। वो साहित्य के नियम तो समय के साथ बदलते जाते हैं। तो आजकल इन्हीं कविताओं का युग है जिसमें कोई राइमिंग नहीं होती है और भावों को बहुत अच्छे से व्यक्त किया जाता है। आपकी कविताओं में मैंने चाय का जिक्र दो तीन बार पढ़ा, कुल्हड़ वाली चाय, नींबू वाली चाय <laughs> और भी कुछ चाय हैं, तो चाय शायद आपका फेवरेट है, कुछ बताएंगे?
हाँ, चाय हम सबकी सुबह की शुरुआत ही चाय से होती है, तो हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है चाय। तो मैं, मुझे कॉफ़ी का कड़वा स्वाद कभी पसंद नहीं आया, क्योंकि मैं तो कुल्हड़ की सादगी में ही अपनी ज़िंदगी ढूंढता आया।
आपकी जो कविता है, जैसे भी अगर कोई पाठक उसे पढ़ता है तो एक जजमेंटल हो जाता है कि शायद जो भी लिखा गया है किताब में वो शायद राइटर के अपने अनुभव रहे होंगे। तो जैसे मैंने आपकी किताब पढ़ी तो मुझे लगा कि हाँ, शायद ये आपके ही अनुभव रहे होंगे, क्योंकि इतनी गहराई से बचपन को जीना, यौवन को जीना, प्रेम का व्यक्त करना, तो ये सारे अनुभव आपके रहे हैं या किसी और के अनुभव भी हैं जो आपने इन किताब में लिखा है?
फिफ्टी परसेंट मेरे अनुभव मान सकती हैं आप, और फिफ्टी परसेंट आप दूसरे अनुभव माने, ऑब्जर्वेशन माने मेरे जीवन के, कि जिन लोगों से मैं मिली, जिन जगहों पर मैं गई। और हमेशा ये नहीं होता कि एक लेखक कुछ लिखता है तो वो आप बीती लिखे, वो देखी हुई लिखता है, आप बीती भी होती है। इस बात का जवाब मैं मेरी एक कविता से देना चाहूँगी।
असुरक्षित यात्रा जो एक लेखक करता है।
हाँ।
सुरक्षित लिखकर, सुरक्षित रहकर कोई कहीं नहीं पहुँच सकता। चलना ज़रूरी है। विचारों का चलना भी तो उन्मुक्तता है, जो हर रोज़ मुझे तुम तक पहुँचा देते हैं। हो सकता है मेरी बात, मेरी कविता साहित्य के किसी भी नियम पर खरी ना उतरे, लेकिन अपने देवता के समक्ष प्रस्तुत होने का कोई नियम होता है भला? मैं तो हर रोज़ वो नाम सिरहाने रखकर सोती हूँ और चली जाती हूँ सपनों की असुरक्षित यात्रा में।
बहुत खूब, बहुत खूब। हम्म, जैसे आपने बोला कि सुरक्षित लिख कर कोई आगे नहीं बढ़ सकता, तो कभी लिखते लिखते ऐसा हुआ हो कि आप कुछ लिख रही हो और आपको लगा कि society will not accept it, they will जज यू, तो ऐसा कभी हुआ और आप रुक गई हो या आपने उसको एक्सेप्ट करके वो लिख दिया?
अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ, जो मन में आया मैंने लिखा है, जो किताबों में पब्लिश भी हुआ है, दो किताबें मेरी और अभी आ रही हैं उनमें पब्लिश होगा। मैंने कभी विचारों को विराम नहीं दिया, उन्मुक्तता से उन्हें बहने दिया, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सोसाइटी में है, वो मेरे हैं, इसका जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझती, ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन जो लिखा जाता है वो घटित हुआ है तभी वो मेरे जहन में आया, या घटित होगा इसीलिए वो मेरे जहन में आया। तो जो भी घटनाएँ होती हैं, पुराने लेखक जो लिखते थे, मंटो ने जो उस ज़माने में लिखा या अमृता ने जो लिखा, वो आसपास का वातावरण, उनकी अपनी ऑब्जर्वेशन, उनकी अपनी लाइफ लिखी। तो जो भी घटित हुआ है वो ही लिखा जा रहा है। तो वो आप बीती नहीं है, दूसरों पर बीती है, किसी पर तो बीती है।
हम्म, बिल्कुल सही। आ, आ, जैसे आप जितने लोगों से मिलती होगी जिन्होंने ये बुक पढ़ी है, जनरली लोग अप्रिशिएट करते हैं, तो ऐसा कभी कुछ आया जब किसी ने बिल्कुल आपको क्रिटिसाइज़ किया हो या कहा हो कि नहीं तुमने अच्छा नहीं लगा, इससे अच्छा लिख सकती थी तुम, ऐसा कुछ हुआ आपके लाइफ में?
लेखन के क्षेत्र में तो अभी तक नहीं हुआ, तो शायद मैं ठीक ठाक ही लिख लेती हूँ, लेकिन हाँ, फिल्म मेकिंग जो मैंने एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी उसके लिए मुझे टोक दिया गया तुरंत, तो मैं वहीं ठहर गई एक बार। यूट्यूब पर मेरी शॉर्ट फिल्म है क्रमशः करके, वो भी एक राइटर के इर्द गिर्द की कहानी है, चौदह मिनट की फिल्म है क्रमशः टू बी कंटिन्यूड। उसको मैंने लिखा, उसको मैंने डायरेक्ट भी किया, उसको प्रोड्यूस भी किया, और जब मैंने उसको सब अपने बहुत करीबी दोस्त को दिखाया कि ये देख के बताओ मैंने कैसी बनाई है, तो तुरंत ही जो पहला बकवास, बंद कर दो इसको, और वो वहीं ठहर गई और वो दो साल तक बिल्कुल बंद पड़ी रही। अभी मेरे को विचार आया कि अब जब बना ही दिया गया है तो यूट्यूब पे लगाने में कोई हर्ज नहीं है, इतनी चीज़ें लगती है, तो अब मैंने उसको पिछले महीने अपडेट कर दिया, तो आप सब देखिएगा क्रमशः के नाम से। तो उसमें जो थॉट था मेरा, वो एक लेखक को लेकर यही थॉट था कि जब हम अपनी बायोग्राफी लिखते हैं तो उसमें पूरा सच नहीं लिखते, और वही सवाल जो आपने मुझसे किया कि आप बीती लिखी जाती है, तो उसमें एक जो लड़की है वो कहानी लिख रही है और वो पूरा नरेशन करती है जैसे वो सब उसी के जीवन का दर्द हो, और लास्ट में आकर पता चलता है कि नहीं, वो तो एक राइटर है और वो किसी और की कहानी लिख रही है किसी अखबार के लिए।
हम्म, बिल्कुल
तो कुछ इस तरह का नरेशन उस कहानी में है। वहाँ पर मुझे टोका गया कि ये तुमने बिल्कुल बकवास बनाया है, इसको छोड़ो।
आपकी कविताओं में पीले रंग का भी जिक्र है और आज आपने येलो कलर भी पहन रखा है, तो मुझे लगता है शायद पीले कलर से आपको कुछ खास लगाव है।
हाँ, ये रंग मुझे बहुत अजीज़ है और अभी क्योंकि बसंत चल रहा है तो पीले रंग का ही मौसम है। ये रंग मुझे इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि इसमें जीवन का उत्साह है। सुबह का सूरज पीला होता है, ढलती हुई शाम पीली होती है और बैराग का रंग पीला होता है, पत्ता जब सूख जाता है वो भी पीला होकर ही सूखता है। तो मेरी एक कविता यहाँ पर मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। एक रंग जो मेरे करीब है, एक रंग जो मेरा अजीज़ है, उस रंग में चमक है सूरज की किरणों सी, उस रंग में महक है पीले फूलों की, उस रंग में मिठास है केसर की बर्फ़ी सी, वो रंग मेरे उत्साह का साथी है, वो रंग मेरे बैरागी पलों का साक्षी है। उस रंग में मुस्कुराहट का रंग है, वो रंग किसी के आंचल की सुगंध है, उस रंग में सादगी है मेरे व्यवहार की, उस रंग में तपस्या है जीवन संसार की। वो रंग मेरी आस्था का प्रतीक है, वो रंग मेरी श्रद्धा के समीप है, वो रंग अलौकिकता का प्रमाण है, उस रंग से मेरी रूह की पहचान है। इस रंग में प्रेम, तपस्या और ज्ञान है और इस रंग का मौसम अंतर्मन की पहचान है।
बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत ही खूब।
पीला रंग जो है वो सृष्टि में व्याप्त है। आप सुबह देखेंगी, शाम को देखेंगी, भगवान का पीताम्बर पीला होता है।
और अभी बसंत पंचमी का भी अ, समय चल रहा है।
तो ये रंग मुझे ऐसा लगता है कि सर्वव्याप्त, सर्वव्यापी रंग है और इसी को आत्मसात कर लें तो जीवन सुधर जाएगा।
मैं भी आपकी एक कविता पढ़ के अ, सबको सुनाना चाहूँगी जो मुझे काफ़ी पसंद आई।
बिल्कुल जी।
देखिए यार, कितनी खूबसूरती से इन्होंने जो भावों के रंग हैं उसको बेरंग कहा है और उस बेरंग को किस तरीके से कनेक्ट किया है। बेरंग होते हैं एहसास, बेरंग होते हैं एहसास, चाहे सुख हो या दुख। सुख का भी रंग बेरंग है, दुख का भी रंग बेरंग है।
चाहत हो या नफरत, डर हो या हैरानी, सुखद मिलन हो या जुदाई, खुशी हो या कुछ खोने का गम। अब इसे कैसे कनेक्ट किया है? छलक आते हैं मेरे भावों का संदेश लिए ये आँसू, जिनका रंग बेरंग होता है। बहुत ही खूबसूरत लगी मुझे इनकी ये कविता। तो आ, मैं आगे आपसे आपका जो फ़िल्म फेस्टिवल होता है राजस्थान इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल उसके बारे में जानना चाहूँगी कि कब आपने उस फाउंडर हैं शायद आप उसकी तो कब आपने इसकी शुरुआत की?
जी। छः साल छः सीज़न हम कर चुके हैं फेस्टिवल के और फेस्टिवल का थॉट इसलिए आया था क्योंकि फ़िल्में जो होती हैं वो हमारा दर्पण होती हैं, आईना होती हैं, समाज का या हमारा अपना कह लीजिए। क्योंकि सिनेमा के पर्दे पर हम जब हीरो को देखते हैं, हीरोइन को देखते हैं, कोई कहानी देखते हैं, किरदार देखते हैं, तो हम अपने आप को वहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं कि ये तो मुझसे जुड़ा किरदार है, ये मैं भी कर सकता हूँ या मैं भी करना चाहता हूँ या इस चीज़ से मेरे जीवन में ये बदलाव आ सकता है। तो उसी थॉट को लेके हमने ये फेस्टिवल शुरू किया था क्योंकि आ, मुझे ये लगता था कि हम बच्चों के दिमाग में, युवाओं के दिमाग में हम वो बीज बो दें सपने देखने के, क्योंकि सिनेमा हमें सपने देखना सिखाता है, कुछ बड़ा करने के सपने देखने। तो बस उस थॉट को लेके हमने ये फेस्टिवल शुरू किया और सिर्फ राजस्थान ही नहीं, देश भर के युवा, इंटरनेशनल सिनेमा हमारे पास आता है, हम उसको स्क्रीन करते हैं, बच्चे कुछ नया सीखते हैं, देखते हैं। तो वो चीज़ हम साथ लेकर चल रहे हैं कि यंग क्रिएटिव माइंड्स को कैसे एक मौका मिले, क्योंकि राजस्थान अभी उतनी बड़ी जगह नहीं हुई है कि टेक्निकल स्टडीज़, फ़िल्मों की स्टडीज़ को बच्चे वहाँ पर कुछ कर पाएँ या कुछ सीख पाएँ। और जो एक एजुकेशन सिस्टम है कि नहीं डॉक्टर ही बनना है, इंजीनियर ही बनना है, उस मिथ को भी तोड़कर बच्चे जो क्रिएटिव कर रहे हैं उनको एक प्लेटफॉर्म देना है कि आ, किसी दूसरे क्षेत्र में भी बच्चे आगे बढ़ सकते हैं।
बहुत सही बात। मुझे अंशु जी बता रही थी कि इनकी जो इंटरनेशनल फ़िल्म फेस्टिवल है राजस्थान का, इसमें इन्होंने कॉलेज के स्टूडेंट हैं उनसे सारा काम, ये सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें मैनेज कर दी हैं। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि किसी इवेंट कंपनी को हायर ना करके स्टूडेंट को ही इंगेज करना ताकि वो कुछ सीख सकें और उनकी एनर्जी एक अच्छे तरीके से जो जहाँ पे उनका इंटरेस्ट है वहाँ चैनलाइज हो सके। तो ये बहुत ही अच्छा लगा मुझे इनके बारे में।
बिल्कुल, जैसे श्री राम जी की वानर सेना होती है, वैसे हमारे बच्चों की सेना हमारे फेस्टिवल में पिछले छः सालों से स्टूडेंट्स ही काम करते हैं। उन्हीं को हम पंद्रह बीस दिन पहले से ट्रेनिंग देते हैं और जो लोग पहले कर चुके हैं वो अगले साल फिर आते हैं, तो वो कुछ नई ट्रेनिंग्स अपने हिसाब से वो अपने जूनियर्स को दे देते हैं। तो वो एक बहुत ही अच्छा हमारा बॉन्डिंग स्टूडेंट्स और यंग माइंड्स के साथ रहता है।
ये तो हुई आपके इसकी बात। मैं ये जानना चाहूँगी आपके फेवरेट कवि या लेखक कौन है और क्यों है?
गुलजार और अमृता कह सकते हैं, इनको मैंने ज़्यादा पढ़ा है। गुलजार जब कुछ लिखते हैं तो वो लिख जाते हैं, वो वहाँ भी हम राइमिंग नहीं देखते। तो शायद जब मैंने गुलजार को ज़्यादा पढ़ा तब भी विचार मेरे मन में आए कि मैं भी लिखना चाहती हूँ। तो बहुत सी चीज़ें मैंने उनको फॉलो करके लिखी, उनकी कविताएँ मेरे लिए बहुत हमेशा इंस्पिरेशन रही हैं। उनकी आवाज़ में अगर वो कुछ कह देते हैं तो मैं वहीं ठहर जाती हूँ। यूट्यूब पे मैं उनको सुनती हूँ। जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में वो जब भी आए हैं मैंने हमेशा उनका सेशन सुना है। और अमृता प्रीतम को मैंने पढ़ा है, उनकी जो उन्मुक्तता है विचारों की उसको मैंने पढ़ा है। तब लिखने का जो एक बेखौफ लिखना होता है वो बेखौफी शायद आ जाती है अमृता को पढ़ने के बाद। इन दो को मैं ज़्यादा पढ़ती हूँ।
अमृता जी के बारे में जब मैं कॉलेज में थी तब उनकी कुछ बुक्स थी, मैं पढ़ा करती थी। तो मेरे घर में मम्मी थी, उन्होंने कभी कुछ पढ़ा होगा तो उन्होंने कहा कि तुम क्या पढ़ती हो, इसमें क्या लिखा है? <laughs> मैंने कहा ये नई नई कविताएँ हैं और ऐसे ही लिखा जाता है, ये सब आ, ये सब पढ़ने का नहीं है, तुम ये सब मत पढ़े करो। तो उनकी जो उन्मुक्तता थी वो कहीं ना कहीं ऐसी थी जो पुराने लोग एक्सेप्ट नहीं कर पाते थे, लेकिन जो नए लोग हैं उनको पता है कि ये सारी चीज़ें और ये सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। तो ये काफ़ी अच्छा उनका लेखन रहा है और मैं भी हमेशा उनकी किताबों को पढ़ने की कोशिश करती रही हूँ, चाहे आधी पढ़ी हो, कुछ किताबें कुछ किताबें मैंने पूरी भी पढ़ी है। तो आगे बढ़ते हैं आपके आपकी जो मैगज़ीन है मैगज़ीन है तो ये कब से आप पब्लिश कर रही हैं और उसके साथ जुड़ी कुछ बातें बताइए।
2012 से मैंने मैगज़ीन शुरू किया था और बाइलिंगुअल मैगज़ीन है, क्यों हिंदी और इंग्लिश हम साथ लेकर चलते हैं, क्योंकि राजस्थान या मैं ये कहूँ कि भारत का हर शहर ऐसा ही है कि वहाँ की एक रीजनल लैंग्वेज होती है, लेकिन अंग्रेज़ी को हमें साथ लेके चलना पड़ता है क्योंकि आने वाली जो जनरेशन है उसे आगे बढ़ाना है और उसे कुछ नया देना है। तो हिंदी और इंग्लिश कॉन्सेप्ट हम साथ लेकर चलते हैं और उसके एक साल बाद हमने न्यूज़पेपर शुरू किया, तो करीब आठ साल अब मार्च में हो जाएंगे मैगज़ीन को। तो वो एक एज एन मीडिया एंटरप्रेन्योर आप मुझे कह सकते हैं कि मैं एक मीडिया एंटरप्रेन्योर हूँ, जर्नलिस्ट हूँ, राइटर।
बिल्कुल, इतनी सारी विधाएं, इतने सारे आपके एक्सपीरियंस रहे हैं। आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे कि इतना कुछ करती हैं आप तो टाइम कैसे मैनेज कर पाती हैं? आपके बच्चे भी होंगे तो घर में समय देना और इन सारी चीज़ों में, क्योंकि अगर कोई बंदा क्रिएटिव होता है तो वो मुझे लगता है कि वो सारे वक्त सोचता रहता है कुछ ना कुछ, शायद काम करते हुए भी शायद दिमाग में आपके कुछ चलता होगा, तो किस तरीके से आप मैनेज कर पाती होंगी घर में?
मैं मैनेज नहीं करते, घर वाले मुझे मैनेज कर लेते हैं। <laughs> क्योंकि जब लिखना, जब काम करना शुरू किया था तो मैं भी यही सोचती थी कि कैसे होगा, पर जब शुरू किया तो फिर होने लग गया काम।
मेरे हस्बैंड हमेशा सपोर्टिव रहे, कभी उन्होंने सवाल नहीं किया कि किस वक्त निकलना है, किस वक्त आना है, कोई मेरे ऊपर बंदिश नहीं है। अ, मेरी मदर इन लॉ का बहुत बड़ा सपोर्ट है क्योंकि मेरे दो बच्चे हैं, उनको वो संभाल लेती हैं। तो घर में जब एक कोई बड़ा बुज़ुर्ग होता है तो आप बेफिक्री से घर से बाहर निकल सकते हो। तो मैं नहीं मैनेज करती, मेरा परिवार मुझे मैनेज करता है, बच्चे मुझे मैनेज कर लेते हैं कि ठीक है करो आप।
इसके आगे क्या लिखने की प्लानिंग है या कौन सी फ़िल्म आप डायरेक्ट करना चाह रही हैं या कर रही हैं, किस पे काम चल रहा है?
फ़िल्म नहीं, अ, फ़िल्म के लिए बहुत बड़ा मैंने सोचा है, लेकिन एक दो काम ऐसे करूँगी जो मेरे लाइफ के टर्निंग पॉइंट साबित हों, लेकिन बहुत ज़्यादा कमर्शियल एंगल से मैंने फ़िल्मों के लिए नहीं सोचा। किताबों को मैं अपना जीवन देना चाहती हूँ, शब्द मेरी ज़िंदगी है, मैंने अपने उसमें भी लिखा हुआ है। किताबों के लिए काम करना चाहती हूँ एज एन पब्लिशर। अभी मैंने नया काम शुरू किया है तो तीन चार बुक्स मैं ऑलरेडी पब्लिश कर चुकी हूँ और आगे भी इसी क्षेत्र में ज़्यादा जाना मैं चाहती हूँ। लेकिन हाँ, एक दो कहानियाँ जो मेरे जहन में चल रही हैं उनको एज एन स्क्रिप्ट में डेवलप कर रही हूँ अभी, देखती हूँ कहाँ तक लेकर जाता है।
बिल्कुल सही। अच्छा, ये आजकल जो ओपन माइक का कॉन्सेप्ट चल रहा है, आपने भी सुना होगा, शायद राजस्थान में भी होता होगा, तो ये जो कॉन्सेप्ट है, आपको क्या लगता है कि इससे जो नए राइटर हैं या जो नए पोएट हैं उनको एक अच्छा मौका मिल रहा है या वो उनको वहीं घुमा के वहीं ख़त्म कर देती है? क्योंकि कुछ ऐसे राइटर भी मैंने देखे हैं कि ओपन माइक पे आते हैं, कुछ साल एक्टिव रहते हैं, उसके बाद फिर शांत बैठ जाते हैं, उनकी रचनाएँ कहीं पब्लिश नहीं होती, कहीं नहीं सुनी जाती, पर अच्छा लिखते हैं। तो ये आप क्या सोचती हैं इसके बारे में?
जब कोशिश ख़त्म हो जाती है तो आप छुप जाते हो, और अब आप अच्छे हो, आपकी कोशिश भी जारी है तो निसंदेह आप नज़र आओगे। और अब तो सोशल मीडिया, ओपन माइक के बाद सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि अगर आप ओपन माइक पे अपनी कविता कह रहे हो और वो अगर सोशल मीडिया पे वायरल, जिसको हम कहते हैं कि वो एक के बाद एक के बाद एक शेयर हो जाती है। अभी पिछले दिनों भी कई ऐसी कविताएँ हमें सुनने में आई जो सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, और तो वहाँ से आपको एक नया प्लेटफॉर्म नो डाउट मिलता है अगर आप में स्पार्क है, आपके लेखन में वो क्षमता है कि वो कहीं दूर तक जा पाए। तो ओपन माइक बेसिक एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, आपकी क्षमता के अनुसार आप उसको काम में लेंगे तो वो बेहतर ही साबित होगा।
बिल्कुल। अच्छा, जो नए कवि हैं जो कुछ लिखना चाह रहे हैं, तो उनके लिए कुछ संदेश, कुछ टिप्स वो दे दीजिए आप यहाँ।
उसके लिए तो मैं बहुत छोटी हूँ कि मैं क्या टिप्स नए बच्चों को दूँ, क्योंकि जो मन में आता है वो लिखिए, वो लिखना ज़रूरी है, विचारों का चलना ज़रूरी है, उन्मुक्तता, क्योंकि एक लेखक को ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं अगर ये लिखूंगा तो ये सवाल उठेगा, सवाल उठे तो जवाब देना सीखिए।
क्योंकि यही चीज़ आपने भी बोली कि अगर एक महिला लिखती है या कोई नई लड़की लिखती है, पेरेंट्स उस पर सवाल, अमृता पर भी सवाल उठा था, उनकी माँ ने ही उठाया था। तो विचार, अगर एक लेखक स्ट्रांग लेखक बनना चाहते हैं तो विचारों का चलना और उसके बाद कलम का चलना उतना ही ज़रूरी है।
बिल्कुल सही। तो अब मैं चाहती हूँ कि जो ऑडियंस है उनमें से जो भी सवाल हैं आपके, आप अंशु जी से पूछ सकते हैं।
ये बातचीत का पहला सत्र था जिसमें ऑथर और मॉडरेटर के बीच बातचीत हो रही थी और अब ओवर टू द ऑडियंस, आपके जहन के सवाल हो सकते हैं। आप लोग सवाल करें, उसके पहले मैं पहला मौका मैं निकाल लेता हूँ, मैं पूछ लेना, पूछना चाह रहा हूँ। आमतौर पर कभी भी कोई महिला लिखना शुरू करती है तो एक सोशल थॉट है। श्वेता जी आइए, स्वागत है आपका, please have your seat over here please. तो एक, एक है कि सीधे सीधे ये समझ लिया जाता है कि महिला विमर्श पर ही बात होगी, स्त्री विमर्श पर बातचीत होगी, और स्त्री विमर्श पर जब बातचीत होगी तो सीधे से एक फॉर्मेट सेट है कि महिला दुखी है, शोषित है, पीड़ित है और उसे अपनी आवाज़ उठानी होगी, और इस तरीके से फिर कहानी शुरू होने लगती। आपको क्या लगता है, आपके अपने ओपिनियन में स्त्री विमर्श क्या है?
मेरी किताब में महिला दुखी बिल्कुल भी नहीं मिलेगी आपको, क्योंकि वो दुखी नहीं है। समाज ने उसको दुखी कर दिया है, विमेन एम्पावरमेंट की बात की जाती है। मेरी कविताओं में आपको ज़्यादातर जो एक साउंड दिखेगा वो कई कविताओं में मैंने गा करके भी लिखा है कि मैं ये चाहता हूँ। तो मेरा जो मन है वो सोचता है, सोचती नहीं है। ये उस सवाल का जवाब होता है क्योंकि मैं मन से लिखती हूँ और मन के लिए हम यही कहते हैं कि मेरा मन तो ये चाहता है, हम ये नहीं कहते कि मेरा मन चाहती है। तो जो एक दलित स्त्री होती है या एक दुखी महिला, वो मेरे जीवन में है ही नहीं। वो अगर चाहेगी तो ही होगी, नहीं चाहेगी तो दुख उसके यहाँ पर बैठा रहेगा, उससे दोस्ती करेगी और हाथ मिला के नई कविता लिखेगी और आगे चल देगी। है स्ट्रगल्स बहुत होते हैं लाइफ में, लेकिन उनको कैसे फेस फाइट करना है वो आना चाहिए। मैं तो महिलाओं को यही कहना चाहती हूँ और मेरी कविताओं में भी महिलाओं के लिए यही लिखा है और यही लिखने की कोशिश भी करती हूँ। जो रोना धोना दुख दुनिया लिखती है, दुनिया पढ़ती है, उन सबसे अलग कुछ करना चाहिए, वो मतलब वो नहीं है जीवन में। मेरी कविताओं में आपको दलित महिला कहीं नहीं मिलेगी।
जब मैंने भी ये किताब पढ़ी तो मुझे भी लगा था और मैंने इनसे बात भी की थी कि इनमें जो कुछ कविताएँ हैं उसमें मैं चाहता हूँ या मैंने ये किया, मैं ये करना चाहता हूँ, इस तरीके की चीज़ें हैं। तो मुझे लगा कि ये पुरलिंग होके आप कैसे लिख रही हैं। तो अभी मुझे ये पता चला कि क्योंकि इनका मन चाहता है इसलिए वो मन से लिखी हुई बातें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन।
ओवर टू the audience है, जिनको जो जहन में सवाल आ रहे होंगे वो पूछा पूछ सकते हैं हम लोग। ऐश्वर्या जी हमारे बीच में है, जिन्होंने बहुत बढ़िया काम किया है, बीजापुर डायरी की लेखिका हैं। मैम, आपके जहन के कुछ सवाल जो आप पूछना चाहेंगे स्पेशली, और आप, आप अभी एक बहुत बढ़िया इनिशिएटिव भी ले रहे हैं, सफ़र जो आपका प्रोग्राम हुआ था, that was really good. So anything regarding that write up and all, please.
अभी ऐसे बोला जाता है कि बहुत जो चीज़ें लिखी हैं कि, अ, बहुत महिला खुश है वगैरह, जो पुरुषों के नॉवेल्स में आती है, तो वो थोड़ा सा नज़रिया होता है कि पुरुष के नज़रिए से कि उनको लगता है कि इस तरीके का सुंदरता, उनको लगता है कि इस तरीके का उनका लाइफ होना चाहिए, तो वैसे मॉडल थोड़े से डिज़ाइन किए हैं। तो अभी ऐसे बात आ रही है कि हम स्त्री के पर्सपेक्टिव से भी लिखे कि जैसे अमृता प्रीतम जी है, वो मेरी भी बहुत फेवरेट, मतलब बचपन से मैं पढ़ते आ रही हूँ उनको। तो इस बारे में आप क्या कह, कहना चाहते हो कि एक पुरुष का नज़रिया होता है और एक स्त्री का नज़रिया होता है, स्त्री के तरफ ही देखने का, तो कितना वहाँ पे डिफरेंस है और कितना वो गैप हम फील कर पा रहे हैं?
स्त्री के नज़रिए से जब मैं स्त्री को देखती हूँ तो मेरी नज़र में स्त्री आती है सीता, मीरा, राधा। ये तीनों स्त्रियाँ ऐसी थी जो पुरुष की शक्ति थी। ये वो शक्ति थी जहाँ पे पुरुष स्त्री के पास आता था, स्त्री कभी पुरुष के पास नहीं गई। और जहाँ पर स्वाभिमान की बात आई तो एक पल में ठुकरा कर उन्होंने अपने जीवन की राह ली। तो मैं स्त्री के उस संघर्ष को और उस शक्ति को फॉलो करती हूँ और मैं ये चाहती हूँ कि हर स्त्री उस चीज़ को फॉलो करे कि जहाँ प्रेम है, समर्पण है तो अति है, और अगर उसकी कोई वैल्यू नहीं है, अगर उसका कोई, अ, वो नहीं है कि उसकी वैल्यू नहीं की जा रही है या उसको लग रहा है कि ये व्यर्थ है, उसको लगता है देना चाहिए तो वो दे, और जहाँ पर छोड़ जाना चाहिए तो वो उसी वक्त वैराग लेके और मुड़ जाए। मैं उस स्त्री को मानती हूँ, वो चाहे सौंदर्य हो, चाहे शक्ति हो, चाहे समर्पण हो, चाहे प्रेम हो।
मैम,
आपने बोला आप शॉर्ट फिल्म्स भी बनाती हैं, तो राइटिंग और, uh, मेकिंग मूवीज़, मेकिंग फिल्म्स में क्या फ़र्क दिखा आपको? When you want to tell a narrative, कोई, कोई भी एक स्टोरी आप सुनाना चाहती हैं, तो अपनी कविताओं के थ्रू जो आप बोलती हैं वो कैसे फ़र्क है उन चीज़ों से जो कि आप अपनी फिल्म्स में दिखाती हैं?
अ, अभी मैंने जो एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी वो नरेशन, पोएटिक नरेशन ही था, तो इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा अपने आप को वहाँ पर जज नहीं कर पाई। कहानी जो मैंने लिखी है वो अभी ऑनगोइंग प्रोसेस में है, उस पर अभी मुझे काम करना बाकी है। तो जो क्रमशः अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे उसको टू बी कंटिन्यूड, तो वो टू बी कंटिन्यूड ही मेरी अभी लाइफ में है कि उस चीज़ को मुझे अभी कैरी फॉरवर्ड करना है आगे, वो क्रमशः वहाँ हुआ हुआ है, क्योंकि वो ज़िंदगी की वो बात मैंने लिखी है कि मैं जब अपनी कहानी लिखूंगी तो उसमें जीवन का हर सच लिखूंगी। और एक लेखक के जीवन में कभी कुछ ख़त्म नहीं होता, वो हमेशा आगे बढ़ता है, उसके चले जाने के बाद भी। वो दूसरों की, क्योंकि वो किताब में ज़िंदा रहता है तो वो दूसरों की आंसुओं में ज़िंदा रहता है, वो दूसरों की मुस्कुराहट में ज़िंदा रहता है। तो जो फ़िल्म हो गई या कविता हो गई या कहानी हो गई, वो नरेशन की एक कंटिन्यूटी रहती है आपस में। एक क्रिएटिव माइंड जो होता है वो लेखक है तो वो कोशिश करता है कि वो डायरेक्शन की भी कोशिश करे। तो ये सारी चीज़ें अब आपस में कनेक्टेड हैं। एज एन डायरेक्टर मैंने उस फिल्म को डायरेक्ट करने की कोशिश की, मे बी मैं फेल रही उसमें या पता नहीं, आप, आप हर व्यक्ति अपने नज़रिए से देखेगा उसको तो पता चलेगा मुझे कि रिव्यू जब आएंगे।
जी, क्रिटिसिज्म्स तो हर चीज़ के मिलते हैं, बट जैसा आप दिखा रही हैं अपना motivation and the will to go on, वही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है।
हाँ, मैं कर गुजरती हूँ, मैं सुनती नहीं हूँ। जो थॉट आया वो कर दिया। जब किताब लिखने का थॉट आया था तो किसी से पूछा नहीं कि कैसी कविताएं हैं, कोई पढ़ने वाला कैसे रिएक्ट करेगा, बस पब्लिशर के पास गई और उसको छपवा दिया। दूसरी कविताओं की किताब का थॉट आया कि ट्रांसलेशन करवाना है तो वो भी प्रोसेस में है, वो भी करवा रही हूँ। फिल्म बनाने का ख्याल आया, वो भी बना दिया। तो जो काम करने का विचार आता है वो बस में होता है तो उसको कर गुजरती हूँ, चार लोगों की ओपिनियन नहीं लेती।
आपको सुन के लग नहीं रहा है कि आप मारवाड़ी परिवार की बहू रही हैं। <laughs>
घूंघट वाली।
मेरा सवाल ये है कि थोड़ा बहुत मैं भी लिखता रहता हूँ, तो जब लिखते हैं तो कुछ जो भाव आते हैं तो उनमें कुछ कैरेक्टर्स भी आते हैं, तो जब कैरेक्टर आते हैं तो उनको एक दृष्टा दृष्टा बन के लिखना ज़्यादा वो भाव आ पाते हैं, या हम वो खुद कैरेक्टर आत्मसात कर लें तो हम उस उन भावों को ज़्यादा बेहतर लिख पाएंगे, या उस पोइट्री या जो भी लिख रहे हैं तो उसमें दोनों मिक्स रहते हैं कि हम दृष्टा भाव भी हमें दिखाना होता है या हमें उस कैरेक्टर में अन-, उसको अंदर आत्मसात भी करना होता है।
आत्मसात करके लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा लिख पाएंगे। वही महसूस कर लीजिए कि अगर बादल लिख रहे हैं तो खुद बादल बन जाइए, फिर उसको लिखिए।
लेकिन, लेकिन, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम दृष्टा बन के चीज़ों को ज़्यादा सहज और मतलब बिना किसी पक्षपात के लिख सकते हैं, ऐसा भी भाव रहता है, मुझे ऐसा महसूस होता है कई बार।
हाँ, वो अपनी अपनी लेखन क्षमता और अपने अपने शब्दों को किस किरदार के नज़रिए से हम उतारते हैं। तो मेरी एक कविता के माध्यम से मैं आपकी ये बात का जवाब देना चाहूँगी।
जी।
आसान नहीं होता कविता का बन जाना। कलम के ज़रिए किरदार उतरता है पन्नों पर और उस किरदार को पन्नों पर उतारने के लिए न जाने कितने दरवाजे खोलने पड़ते हैं। एक सपना, एक सोच और उसके बाद का हौसला। खुद के वजूद को पहचानने का हुनर और चार दीवारी में खनकती खुशियों को मुट्ठी में कैद करने का जुनून होता है। तब ज़िंदगी खोलती है दरवाजे नई राहों की, जहाँ कविताएँ सांस लेती है। तेरी और मेरी बात कहती है और एक बदलाव की बयार बहुत प्यार के साथ हर शब्द का स्वागत करती है। तो कलम के ज़रिए उस किरदार को हमें डुबाना पड़ता है। तो जब तक खुद आत्मसात करना, मेरे हिसाब से आत्मसात करना ज़रूरी है। हर लेखक का अपना एक विचार होता है, वो उसको लेकर चले तो बेहतर लिख पाता है।
मैम मेरा क्वेश्चन कि जैसे पत्रिकाओं में या अखबारों में कविता कोई एक या दो कविताएँ होती हैं और पूरे पढ़ने के बीच में हम उसको बड़े आनंद से और बड़े स्वाद से चखते हैं अच्छा लगता है। लेकिन जैसे मिठाई बल्क में नहीं खाई जा सकती, उस स्टॉल में आप एक आध चुन लेते हो। कविता किताब के रूप में कितनी सार्थक है? आज खरीद के कोई पढ़ता नहीं, लोग भेंट में देते हैं या लेखक के नाम से बंध के हम किताब ले लेते हैं। वही हालत लिखने वालों की भी है कि जब वो कविताएँ एक किताब की शक्ल में तैयार करते हैं तो उनको एक साथ पढ़ने वाले पाठक ढूंढना पड़ता है। तो क्या ये किताब के रूप में आनी चाहिए? और दूसरा, अगर हमने अपनी चीज़ें एक जगह इकट्ठी की हैं तो उनको लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए?
आपके पहले सवाल का जवाब तो ये है कि आजकल कविताओं का दौर है और आने वाले समय में ये ज़्यादा चलेंगी, क्योंकि लोग कहानियों में और विस्तृत लिखी हुई चीज़ों में कम विश्वास करेंगे। छोटी तौर पे अपनी बात कह जाना और सुन लेना और समझ लेना, वो ज़्यादा चलन में आएगा क्योंकि लोगों के पास वक्त नहीं है। तो कोई बात को आप एक पन्ने पर समझाने के बजाय दस पंक्तियों में समझा देंगे तो लोग वो समझना पसंद करेंगे। और किताब का कंपाइल होना ज़रूरी है क्योंकि जो आपने लिखा है, जो चर्चाएँ आपने की है, उसमें कितना दम है, और ज़रूरी नहीं है कि वो आपसे कनेक्ट नहीं हो रहा है, किसी और के जीवन से कनेक्ट हो रहा है, कोई और उसको पढ़कर प्रेरित प्रेरित हो रहा है, किसी और को पढ़कर अच्छा महसूस हो रहा है। तो कविताओं का लिखा जाना भी ज़रूरी है, किताबों का आना भी ज़रूरी है। ना शब्द को डिक्शनरी से हटा ही देना चाहिए, क्योंकि ये तो साहित्य है। जब तक इसका सृजन नहीं होगा, हम आरती गाते हैं, दस लाइन की आरती होती है, चल चल ही रही है ना पुरातन। आजकल बच्चे नहीं करते हैं तो इसका मतलब हमने आरती हमारे मन से थोड़ी हटा दी है। बड़े बुजुर्ग तो आज भी उस चीज़ को लेकर चल रहे हैं और बच्चे भी जब बड़े हो जाएंगे तो वो सीखेंगे। उसी तरह कविता है। कविता में जो छोटी सी बड़ी सीख को हम छोटे तौर पे सिखा जाने की कोशिश करते हैं, वो कोशिशें चलती रहनी चाहिए।
नमस्कार मैडम।
नमस्कार।
जब आपने कहा कि आ, मैंने शॉर्ट फिल्म बनाया और किसी ने कहा कि नहीं अच्छी नहीं बनी है तो ये शब्द सुनते साथ मुझे बड़ा धक्का सा लगा क्योंकि ये धक्का मुझे लग चुका है। फिर मैंने सेकंड टाइम जब बनाया तो वो फिल्म बहुत अच्छी बनी। तो मेरे ख्याल से आपने बोला मैं ओपिनियन नहीं लेती लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि फिल्म का मैं भी फिल्म मेकिंग से जुड़ा हुआ हूँ तो मैं मैंने देखा है कि एक राइटर जब वो लिखता है पूरे फिल्म का एक फिफ्टी परसेंट काम वो राइटिंग वाला पार्ट में बहुत समय लगता है। फिल्म मेकिंग में सबसे ज़्यादा समय लगता है वो राइटिंग का लगता है। चूंकि आप लिखते हैं राइटर है तो काफ़ी समय तो आप अच्छा लिख सकते हैं इतना मुझे पता जितना मैं ना तो आपको पढ़ा हूँ ना कुछ पर सुना जितना हो उससे लगता है मुझे। दूसरा एक चीज़ कि राम गोपाल बजाज जी जो एनएसडी से है उन्होंने कहा था कि आने वाला समय जो है कविता का रंगमंच है। बस मेरा एक सवाल यही है कि क्या आपकी जो आपकी ऐसी कविता है जो रंगमंच पे भी कहीं उतरी है या आ, कुछ चल रहा है प्लान इस तरीके का?
नहीं, अभी रंगमंच पे उतरी नहीं है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि कोई उतार ले।
हाँ फिर ठीक है। तो खुला है मतलब ठीक शुक्रिया।
हेलो अंशु मैम.
हेलो जी।
मैंने हालांकि स्टार्टिंग से ज्वाइन नहीं किया है और मैं आपकी किताब के बारे में जानती नहीं but I know you how much are you related to your writings आपकी जिस वक्त मैंने ज्वाइन किया उस वक्त मैंने थोड़ा सा अंशु को समझा लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप ये बताएं कि जो आप लिखती हैं उससे आप कितनी जुड़ी हुई हैं and are you a go getter?
मैं जो लिखती हूँ वो मैं हूँ। जो विचार आया उसे उसी वक्त तुरंत उतारती हूँ और हर दिन एक कविता लिखती हूँ। मैंने बात शुरुआत यहीं से की थी कि जब तक मैं दिन में एक या दो कविताएं नहीं लिख लेती मुझे नींद नहीं आती है। तो सोने से पहले मेरा नियम है कि कुछ ना कुछ लिखना है। तो वो आ, क्योंकि मेरी डायरी का हिस्सा होता है तो मैं लिख कर नहीं, एक कविता के माध्यम से अपना अनुभव उस दिन का कह जाती हूँ। तो मैं अपने आप को शब्दों का समंदर कहती हूँ, विचार उमड़ते हैं तो जाल बिछाकर और उन शब्दों को ढालकर एक कविता बना देती हूँ।
Thank you so much.
Hello ma'am, मेरा एक क्वेश्चन ये है कि बीइंग अ राइटर आपका पर्सपेक्टिव क्या है सक्सेस का? लाइक like, अभी आजकल हम देखते हैं कि अमेज़न पे बेस्ट सेलर जो बुक्स हैं that means कि वो uh, जो राइटर है वो बहुत ही फेमस हो जाता है। या फिर आपने वायरल की बात करी कि किसी ने कविता भी आज के टाइम पे बहुत सारे वायरल कविताएं भी देखने को मिल रही हैं, उनको भी लोग बहुत पसंद करते हैं, शेयर करते हैं। आपका पर्सपेक्टिव क्या है इस बारे में?
कोई भी कविता या कोई भी किताब, वैसे तो मार्केटिंग का ज़माना है, जो जितना ज़्यादा मार्केट किया जाएगा, जो दिखेगा वो बिकेगा, वो वाला सीन है मार्केट में। लेकिन कोई भी कविता जब वायरल होती है या कोई भी किताब का ज़िक्र जब ज़्यादा किया जाता है तो इसका मतलब वो लोगों के जीवन से जुड़ी हुई है, तब उसका ज़िक्र ज़्यादा होता है। बहुत कॉमनली जैसे अगर मैं अपनी बात कहूँ तो मैं एक कविता ही मैं आपको सुनाऊंगी, उससे शायद आप कनेक्ट हो जाएंगी कि करवा चौथ एक त्यौहार है। ये शायद कविता मेरी एक अलग टेस्ट की कविता है जो इस किताब में भी नहीं है, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने लिखी थी। शायद ये कविता जब मैंने सोशल मीडिया पे शेयर करी तो मेरे सुनने वालों और मुझे जानने वालों को बहुत पसंद आई थी ये कविता, क्योंकि वो लोग मुझे जानते हैं, वो लोग इस त्यौहार को जानते हैं और वो लोग इन भावों को भी अपने आप में महसूस करते हैं। तो कविता कुछ यूँ थी कि कितने बरस हो गए हैं ब्याह को, लेकिन मैं ये परंपरा नहीं निभाती, मैं तुम्हारे लिए करवा चौथ नहीं करती। जो बंधन बंधे हुए हैं करवा चौथ का करना आजकल के ज़माने में एक मजबूरी सा हो गया है, एक रूढ़िवादी हो गया है कि हम ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं, उस भाग दौड़ में भी हमें वो चांद देखना है, पूजा करनी है, फैशन भी मान लीजिए उसको। तो ये मैंने तब लिखी थी क्योंकि मैं करवा चौथ नहीं करती। मैं तुम्हारे लिए करवा चौथ नहीं करती। मुझे याद है अग्नि साक्षी थी हमारे बंधन की, जब कुछ वचन लिए थे हमने एक दूजे के लिए। ज़बान की पक्की हूँ बहुत, हर कर्तव्य निभाती हूँ, बस करवा चौथ नहीं करती। चांद मेरा दोस्त है, कभी आधा कभी पूरा, मैं हर रोज़ उससे अपने मन की बातें करती हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे लिए चांद का इंतज़ार नहीं करती, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए करवा चौथ नहीं करती। तुम्हारी हर उलझन को अपनी जुल्फ़ की तरह सुलझा देती हूँ, कोई तकलीफ़ होती है ढाल लेकर तुम्हारे आगे आगे चलती हूँ। हाँ, सिंदूर में मांग भरी, मांग में सिंदूर भरे अब एक अरसा हो गया है, और मैं तुम्हारे लिए करवा चौथ भी नहीं करती। तुम्हारी एक मुस्कुराहट पे वारी जाती हूँ, उदासी का आलम तुम्हें छू भी ना पाए, बस यही चाहती हूँ। अपने अब किसी भी दर्द की फ़िक्र नहीं करती, लेकिन मैं तुम्हारे लिए करवा चौथ नहीं करती।
तो ये जो थॉट था कि मैं सारी जिम्मेदारियां मेरी निभाती हूँ, बस भूखे रहकर चांद का इंतज़ार नहीं करती, जो कि एक मैंडेटरी चीज़ हो गया कि अगर करवा चौथ कर लिया मतलब आप एक सुगढ़ सुशील बहू हो गए, सुगढ़ सुशील पतिव्रता पत्नी हो गए, वो मैं नहीं करती, उसके अलावा की सारी जिम्मेदारियां मैं निभाती हूँ। तो ये एक पर्सनल कनेक्शन हो जाता है हर महिला का इस किसी कविता से, तो वो चीज़ कनेक्ट करती है आपको जो आप लिखते हो और जो लोग जीवन में जी रहे हैं, तो आप आगे बढ़ने के लिए ज़्यादा एक स्कोप आपको मिल जाता है एक लेखक के तौर पे।
वो करवा चौथ का व्रत अपनी वाइफ के साथ लास्ट, मेरे ख्याल से सर मैं गलत नहीं हूँ, 25 है या 24 या 28, 27 है, 27 सालों से वो लगातार अपनी वाइफ के लिए करवा चौथ का व्रत रखते हैं।
बहुत बहुत सुंदर।
तो ये भी बहुत खूबसूरत सी चीज़ है। आ, और अब मुझे लगता है कि सवाल जवाब के बाद हम अपनी उस कड़ी में पहुंच गए हैं प्रोग्राम के आखिरी कड़ी जिसे कहा जाता है, जिस पे किताबों में ऑटोग्राफ के साथ में और इस प्रोग्राम को हम वाइंड अप करेंगे आप सभी के प्रति आभार व्यक्त करते हुए। एक सुंदर सी कविता जिसकी, जिसका मुझे लग रहा था कि आप लोगों, आप दोनों की बातचीत के बीच में एक जिक्र आएगा। इसका टाइटल अंशु जी की कविता है ये, तुम, ये टाइटल है, तुम त्योहार बनकर मत आना मेरे जीवन में, जिसके चले जाने का सूनापन मेरे मन को बेचैन करे। तुम त्योहार बनकर मत आना मेरे जीवन में, जिसके चले जाने का सूनापन मेरे मन को बेचैन करे। तुम हर दिन की गति बनकर रहना मेरे जीवन में, जो सूरज की लालिमा के साथ उगकर चांद की चांदनी जैसी मेरे साथ हर दम रहे। इस तरीके के शब्दों के साथ आप बड़ी खूबसूरत तरीके से अपनी अपनी भावनाओं को आप व्यक्त करती हैं।
Thank you.
तो मुझे लगता है कि आज जब हम कलम की इस चौवालीसवीं कड़ी के समापन की ओर आ चुके हैं, तो इतना इतना खूबसूरत सा ये आज का सत्र रहा। और सबसे अहम बात कि बहुत ही स्वाभाविक, थोड़ी देर पहले जब हम लंच में बात कर रहे थे तो मैंने जिक्र भी किया था, अंशु जी से ये कहा था कि आपकी कविताओं को पढ़ने के बीच में सबसे अच्छी चीज़ ये महसूस होती है कि बहुत उसे ग्लोरीफाई करने के लिए उसे बड़ा सुंदर शब्दों के साथ एडिट के कई राउंड किए गए हैं, ऐसा नहीं महसूस होता है। एक फ्लो आया है जहन में और आपने उस फ्लो को लिख दिया है, तो पढ़ते वक्त भी वो महसूस होता है कि हम बिल्कुल एक फ्लो की तरह आगे आ, आते जा रहे हैं।
तो आखिर में मैं जो इस किताब का आखिरी पन्ना है, मेरी प्रेरणा, मैं वो कविता पढ़ के फिर आप इस कार्यक्रम को विराम दीजिए।
आप ज़रूर, बिल्कुल।
बिल्कुल।
मुझे नहीं पता मेरे शब्दों में कितनी ताकत है किसी के दिल को छू जाने की। मुझे नहीं पता मेरे शब्दों में कितनी ताकत है किसी के दिल को छू जाने की, लेकिन मैं ये जानती हूँ मेरे शब्दों की ताकत मेरे भाव हैं और मेरी भावनाओं की ताकत उसे भी मैं पहचानती हूँ। मुझे नहीं पता ये शब्द मुझे मेरे जीवन में कोई मुकाम हासिल करने में मददगार होंगे, लेकिन अगर कुछ हासिल हुआ तो उस ऊंचाई से ही आँखें मूंद कर उस रब को, उस रब को तुमसे मिलाने का शुक्राना कह दूँगी। मेरी प्रेरणा तुम्हें दूर से ही सब कुछ नज़र कर दूँगी।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। श्री सीमेंट्स द्वारा प्रस्तुत प्रभा खेतान फाउंडेशन, अबिकल्प फाउंडेशन, हयात रायपुर के संयुक्त प्रयास से आयोजित होने वाली कलम श्रृंखला की आज यहाँ पर चौवालीसवीं कड़ी की सार्थक बातचीत और चर्चा हमने यहाँ पर आयोजित की। हमें बहुत खुशी हो रही है कि Anshu Harsh जी जयपुर से, रंग रंगीलो राजस्थान से हमारे बीच, हमारे छत्तीसगढ़ की इस पावन धरा पर वो आई हैं। मुझे लगता है आज आपका छत्तीसगढ़ का पहला प्रवास है या फर्स्ट टाइम आए हैं कि पहले आना हुआ है आपका?
नहीं नहीं, मेरा पहला है यहाँ पर, मैं पहली बार आई हूँ और आके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया मैम। मैं आभार व्यक्त करता हूँ आपका कि आपने हमारा आमंत्रण स्वीकार किया, आप आए, और क्योंकि जयपुर से जो कनेक्टिविटी है हमारे उसके हिसाब से बहुत अर्ली मॉर्निंग की फ़्लाइट्स और कनेक्टिंग फ़्लाइट्स हैदराबाद होते हुए आप यहाँ पहुँचे हैं, और कल भी आपको बहुत ट्रैवल करना है, हम आपको बिलासपुर लेके जाएँगे और फिर वापस <laughs> ले लेके आएँगे सत्र के बाद। लेकिन आ, मेरा ये मानना है कि साहित्य के लिए आज सुबह भी हम ये बात कर रहे थे कि छपा क्यों जाए, लिखना तो ठीक है, लिखना तो अपने खुद के लिए है, स्वांता सुखाय भी हम लोग लिखते हैं और खुद ही लिख के खुश हो जाते हैं, लेकिन छपा क्यों जाए। और बहुत खूबसूरत सा आपने जवाब भी दिया था। लेकिन मुझे लगता है कि अगर छप भी गए हैं, और जो अग्रवाल सर के भी जहन के सवाल, जो सवाल था महत्वपूर्ण, कि फिर पाठक और लेखक के बीच में जब इंटरेक्शन नहीं होता है तब तक भी कोई साहित्य सृजन की सार्थकता तब तक भी अधूरी रहती है, क्योंकि वो फीडबैक, वो ऑन the spot शायद आपको तभी वो महसूस हो पाता है। हमें बहुत खुशी है कि कलम का ये प्रयास यहाँ तक आगे बढ़ता हुआ आया है। इसने पूरे छत्तीसगढ़ ही नहीं बल्कि देश भर में अपनी अलग पहचान बनाई है। एक साहित्यिक आयोजन की एक अनूठी शैली जो कि अपने समय पर शुरू होने, अपने प्रोटोकॉल्स के लिए और बिल्कुल आ, सभी डायमेंशंस को टच करने के लिए जानी जाती है। हमें बहुत खुशी है कि आज इसकी चौवालीसवीं कड़ी का जब हमने आयोजन किया तो आप यहाँ पर हमारी मेहमान बनी, आप यहाँ आए, और जो बातचीत में जो सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाती है वो सूत्रधार के द्वारा निभाई जाती है। तो जयश्री मैम, आपके प्रति हम हृदय से आभार व्यक्त करते हैं कि आपने हमारा ये आग्रह स्वीकार किया और
नहीं नहीं, बिल्कुल आपने बहुत बेहतरीन अपनी भूमिका निभाई। Thank you so much.
तो बहुत ही सुंदर यहाँ पर बातचीत हुई और अब ज़्यादा वक्त ना लेते हुए ये आज की शाम हमेशा आपके जहन में रहे। हम स्मृति चिन्ह भेंट करते हैं अपने मेहमानों को, जो भी हमारे बीच में वरिष्ठगण आए हुए होते हैं कार्यक्रम में। हमें बहुत खुशी है कि नीलिमा बंसोड़ जी हमारे साथ हैं। मैम, आपसे निवेदन है कि आप हमारी आज की मेहमान लेखिका अंशु जी को स्मृति चिन्ह भेंट करेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया मैम। प्रबीर जी हमारे बीच उपस्थित हैं। सर, आपसे निवेदन कि आप आज की हमारी सूत्री जी को स्मृति चिन्ह आप भेंट करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर। और जैसा कि हमने आपको बताया कि आप सभी के लिए एक एक प्रतियां किताब की यहाँ पर रखी हुई हैं, शब्दों का समंदर जो कि अंशु जी की कविताओं का संग्रह है, वो किताबें आप एक एक अपने पास ले सकते हैं। जो परिवार के साथ आए हुए हैं उनसे निवेदन की हर परिवार के लिए एक किताब यहाँ पर है और आप सभी से निवेदन है कि आप आएँ और अपने हस्ताक्षर के साथ अपनी किताब लें। और जो थोड़ी देर पहले प्रोग्राम शुरू होने के पहले मैंने बहुत से नियम कायदे कानून बनाए थे, उसके बाद हमारे जो श्रोता पाठक जो होते हैं वो बिल्कुल जम जाते हैं कि नहीं बड़े नियम कड़े हैं, वो सारे नियम अब शिथिल होते हैं, आप प्लीज़ क्यू बनाकर आ सकते हैं और अनौपचारिक तरीके से अब बातचीत और चर्चा हो सकती है। जब मैं नियमों को शिथिल कर रहा हूँ उसमें इसमें एक छोटी सी छोटा निवेदन और कर देता हूँ कि जब हम ऑटोग्राफ ले रहे होते हैं उस समय भी हमें मौका मिलता है कि हम ऑथर से बात करें, उस वजह से क्यू बड़ी लंबी हो जाती है। तो निवेदन पहले है कि आप अपना ऑटोग्राफ ले लीजिए, उसके बाद अंशु जी यहीं पर हैं, उनसे हम अलग से भी बातचीत कर सकते हैं ताकि जिनको जल्दी जाना हो वो अपनी किताबें लेकर के यहाँ से जा सकें। तो ऑटोग्राफ के वक्त हम कम वक्त लें, ये सादर आग्रह आप सभी से। तो एक बार पुनः Abhikalp foundation, Prabha Khetan foundation, Shree cements, Hyatt Raipur की ओर से मैं गौरव गिरजा शुक्ला आप सभी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब यहां पर आए और आपने इस प्रोग्राम को सफल बनाया। अंशु जी, आपके प्रति हृदय से आभार, आपका आना बहुत महत्वपूर्ण है और आप जब आए हैं तो हम छत्तीसगढ़ में आने के पहले इन्होंने पूछा था कि आपके यहाँ मौसम कैसा होता है, मैंने बोला था हमारे यहाँ दो ही सीज़न होते हैं, गर्मी और बहुत गर्मी। अब हम बहुत गर्मी की ओर बढ़ रहे हैं, थोड़ा बहुत ठंड निकली है और ये जब आई हैं तो जयपुर से सारा ठंड इन्होंने ले आई हैं ये यहाँ पर। आप जब बाहर जाएंगे आपको ठंड मिलेगी, वो इसीलिए है कि ये आप आई हुई हैं। मुझे चिंता इस बात की है कल बिलासपुर में कैसा मौसम होगा। <laughs> तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी के प्रति और जोरदार तालियां आज के इस सत्र के लिए, अंशु जी के लिए और जयश्री मैम के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.